हलो केट्स स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चानल स्टडी विद लता शर्मा पर आज मैं आप लोगों के लिए नीचर माजिक के नाम से पार्ट 3 की बुक लेकर आई हूँ थर्ड क्लास की EVS की बुक है ये एन्वार्मेंटल स्टडीज की आज हम इसमें चाप्टर 18 रीट गरेंगे वीचिंग प्लेसे ओके इस्थानों पर पहुँचना किस तरह से पहुँचा जाता है warm up में यहां दिया गया है find out the uses of the following means of transport यहां पर आपको कुछ means of transport के pictures दिये गए हैं उनके नाम दिये गए हैं आपको बात करनी है आपस में कि ये transport के means किस काम में आते हैं ठीक है चलिए lesson start करते हैं how do you go to school आप school कैसे जाते हो many children walk काफी बच्चे हैं जो चल कर जाते हैं some ride their bikes कुछ अपनी bikes या cycles वगएरा चलाते हैं some go in cars in buses और कुछ cars और buses में जाते हैं the ways or methods by which people and goods are moved from one place to another are called means of transport वे साधन जिनके द्वारा लोग या फिर सामान एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचता है उन साधनों को हम यातायाद के साधन कहते हैं यानि means of transport कहते हैं means of transport can be divided into three modes यातायाद के साधनों को हम तीन तरीकों से देख सकते हैं land transport, water transport and air transport है ना आप सब जानते हो ना बच्चो यही तीन मादियम हैं जिनके द्वारा हम यातायाद कर सकते हैं या वस्तूओं को यहां से वहां ले जा सकते हैं लैंड ट्रांस्पोर्ट क्या होता है the common means of land transport in villages are bullocks, horses, donkeys and elephants ये कह रहे हैं कि लैंड ट्रांस्पोर्ट की जब हम बात कर रहे हैं तो इसमें वे सभी साधन आते हैं जो धर्टी पर चलते हैं गाओं में आम तोर पर आप देखोगे तो बैल, घोड़ा, गधा और हाथी इनका इस्तिमाल किया जाता है यातायाद के लिए In desert people use camel, रिगिस्तान में उट का इस्तिमाल किया जाता है They have padded feet that do not sink in the sand उटों के जो पैर होते हैं वो गदीदार होते हैं, padded होते हैं जिस कारण वो रेत में धस्ते नहीं है So they can walk easily in desert, इसलिए क्या होता है कि वे आसानी से रेत पर चल पाते हैं That is why the camel is called the sheep of the desert यही कारण है कि camels को sheep of desert कहा जाता है, यानि रिगिस्तान का जहाज कहा जाता है People in forest use elephants to carry logs in hilly areas Mules, donkeys and ponies are used to travel and to carry goods जंगलों में जो लोग काम करते हैं, वे क्या करते हैं, बारी बारी लकड उठाने के लिए Elephants का use करते हैं और पहाडी छेत्रों में आपने देखा होगा गधे, खचर, गोडे, इन टटू, इन सब का use होता है ट्रावल करने के लिए या सामान लाने ले जाने के लिए इसका बहुत अच्छे example है, बच्चो आप लोग वैशनो देवी गए हैं अगर तो आपने देखा होगा इनी सब टाइप के animals में बैट कर लोग यात्रा करते हैं और जो भी construction work चल रहा है पूरे वैशनो देवी मार्ग में इनी सब animals के तुरू उसका माल भी ढोकर उपर पहुचाया जाता है है ना, आप सभी ने देखा होगा जो लोग गए होंगे ओके, आगे क्या बता रहे हैं इन towns and cities, car, buses, vans, scooter, motorcycle, truck and bicycles are common means of land transport शेहरों में अगर आप देखेंगे तो ये सभी आतायात के साधना में देखने को मिलते हैं जो की धर्थी पर चलते हैं इन बिग cities like Mumbai, Kolkata, Delhi and Chennai, there are local trains इस trains carry millions of people to their working place and back Delhi, Kolkata and Mumbai have metro train it runs under the ground as well as above the ground यहां बता रहे हैं बड़े शहर Mumbai, Mumbai, Kolkata, Delhi और Chennai में अगर आप देखोगे तो यहां पर बहुत सी local trains हैं जिसमें लाखों लोग रोजाना काम करने के लिए जाते हैं और वापस अपने घर भी आते हैं Delhi train से अप डाउन करते हैं Delhi, Kolkata और Mumbai जैसे शहरों में metro train भी चल रही हैं जो जमीन के नीचे भी चलती हैं और जमीन के ऊपर भी चलती हैं trains are also used to travel long distance since India is a big country train is considered to be the most convenient mode of transport train का इस्तेमाल लंबे सफर के लिए भी किया जाता है जैसे कि आप सभी जानते हैं इंडिया बहुत बड़ा शहर है बहुत बड़ा देश है तो train को सबसे ज़्यादा convenient यानि सबसे ज़्यादा सुविधा जनक माना जाता है यातायाद के साधनों में हैं न next यहां बता रहे हैं water transport water transport क्या होते हैं board steamers, ferries and ships are the most common means of water transport यह सभी क्या है and heavy goods across the sea to other countries board steamer or ferries क्या है यह छोटे यातायाद के लिए यानि local आने जाने के लिए इस्तेमाल में किये जाते हैं जबकि ship का प्रयोग एक देश से दूसरे देश में यात्रियों को ले जाने या भारी सामानों को पहुचाने में किया जाता है ships need a good report मतलब land करने के लिए एक अच्छे खासे space की ज़रुत होती है जहां पूरी facilities arrange की जाती है उसे एरपोर्ट कहते हैं ऐसे ही ships को भी सामान लादने या सामान उतारने के लिए ports की ज़रुत होती है तो Mumbai is the biggest and busiest port in India ship से मतलब आप business कर रहे हो ship से आप travel कर रहे हो ship मतलब जो ship business है ना porting business जो है वो Bombay में सबसे बड़ी मात्रा में होता है चीक है तो next क्या बता रहे है air transport air transport में क्या है aeroplanes and helicopters are the main means of air transport air transport है वायू यात्रा करने के साधन जिसमें aeroplanes और helicopters शामिल है इनके द्वारा हम क्या करते है हवा में यात्यात करते है aeroplanes are the fastest and the costliest means of transport बचो क्योंकि aeroplanes सबसे कम समय में सबसे लंबी दूरी तै कर सकते है इसलिए ये बहुत महंगे भी होते है माने इनकी यात्रा बहुत महंगी होती है they cover long distances in a very short time ये बहुत ही कम समय में बहुत दूर की यात्रा तै कर पाते है aeroplanes need a good airport to land and take off जैसा कि मैंने बताया ships को भी port के आवशक्ता होती है माल को load या unload करने के लिए इसी तरह से aeroplanes को भी airport जैसी जगा की ज़रुत होती है take off करने के लिए या land करने के लिए है न India has many big and good airports look at the list of some big airports in India हमारे देश भारत में बहुत बड़े बड़े बहुत ही अच्छे airports है इन में से कुछ famous airports के नाम और वो कौन से शेहर में है यहां पर दिया गया है इस list को ध्यान से पढ़िए इंद्रा गांधी international airport न्यू दैली में है चत्रपती शिवाजी international airport मुंबाई में है नेता जी सुभाष चंद्र बोस international airport चेन्नाई में है सरदार वल्लबाई पटेल international airport एहमदाबाद में है गुरू रामदास international airport अमरित्सर में है नेक्स्ट आपको बता रहे हैं helicopters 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 are used to reach the places where airplanes cannot land helicopters का प्रयोग ऐसे स्थानों पर पहुँचने के लिए किया जाता है जहां पर airplane land नहीं कर सकते they carry food, clothes, medicines for people who get trapped in floods or earthquakes or any other disaster helicopters का इस्तेमाल मतलब किसी भी प्रकार की प्राकरतिक आपदा आजाए अगर जैसे बाढ़ आगई है भुकाम पागया है या और कोई भी आपदा ऐसी दरुगटना गरस्त एरियाज में helicopter के द्वारा खाना, कपड़ा, दवाईयां और ज़रुवत का सामान पहुचाया जाता है कई बार आप देखोगे तो helicopters के ही थ्रू लोगों को बचाया भी जाता है rockets and spaceships are used to travel to outer space हवा में ही चलने वाले बचो एक specific संसाधन rockets or spaceships भी है इनका इस्तिमाल किया जाता है outer space में जाने के लिए यानि इनका इस्तिमाल एक शहर से दूसरे शहर या एक देश से दूसरे देश travel करने के लिए नहीं करते हैं बलकि इन में बैट कर अंतिक्ष में जाया जाता है जिसका प्रयोग जादा तर scientists and astronauts करते हैं क्यों ताकि वे explore कर सके the entire universe अपनारी पूरी संसार को पूरे ब्रहमांड को वो लोग explore कर सके उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल कर सके और हम तक पहुंचाए है न fuels for vehicles most vehicles need some fuels to move ज़्यादा तर जो संसाधन होते हैं जो engine से चलते हैं आप यह से समझ सकते हैं जो engine से चलते हैं उनको petrol, diesel और CNG जैसी fuels की आवशक्ता पढ़ती है चलने के लिए ठीक है fuels of vehicles give off smoke or fumes that can pollute air vehicles से निकलने वाले इन fuels के जलने से जो दुआ निकलता है वो क्या करता है वो air को pollute करता है we should choose the mode of transport wisely so that the fuel is not wasted हम सभी को बहुती चतुराई से transport का साधन मतलब अपने यातायात के लिए के office जाना है या कहीं भी जायात्रा करनी है उसके साधनों को बहुत सोच समझकर हमें चुनना चाहिए इस्तिमाल करना चाहिए ताकि fuel waste ना हो क्यों कहा जा रहा है ऐसा क्योंकि बच्चों fuel ना एक limited amount में है इस धर्ती पर अगर हम उसे waste कर देंगे तो फिर आगे यात्रा कैसी कर पाएंगे one should make it a habit करके green corner दिया गया है इसमें कुछ important चीज आपको बताई जा रही है vehicles move on different fuels such as petrol and diesel too many vehicles on the road add to air and noise pollution आपने जैसा कि इस chapter में पढ़ा कि vehicles को चलने के लिए petrol, diesel, CNG type के fuels की आवशक्ता होती है बहुत ज़ादा vehicles जब road पर चलते हैं तो न केवल वायू प्रदूशन होता है बलकि ध्वनी प्रदूशन भी होता है by walking short distances we can reduce pollution छोटी दूरियों को तै करने के लिए अगर हम पैदल चलेंगे तो इससे pollution कम होगा we save fuel at the same time और साथ साथ हमारा इरधन भी बचेगा sharing a right to school with other kids in the neighborhood is also a good idea अगर मान लीजिए अरोस पोडोस से दो बच्चे एक ही school में जा रहे हैं तो दोनों के पापा उन्हें अलग-अलग bikes पे या cars पे लेकर क्यों जाए अच्छा ये होगा ना कि किसी दिन एक के पापा दोनों को ले जाए किसी दिन दूसरे के इससे आपका time भी बचेगा और fuel भी बचेगा It is called carpool इसे हम कहते हैं carpool यानि car share करना तो बच्चो इसी के साथ आपका ये chapter finish होता है I hope आप सब को इस chapter अच्छे से समझ में आ गया होगा बच्चो आपको वीडियो पसंद आई हो तो please इस वीडियो को लाइक करना और मेरे इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर करना ताकि वो भी education का फायदा उठा सके ओके, thank you